एक समय की बात है, एक सुंदर राज्य में एक राजा की राजकुमारी आंजलि और आंजलि का स्वभाव प्रिय था और उसकी सुंदरता का चर्चा सर्वजन के बीच होता था। राजा ने आंजलि को एक शिक्षा प्रदान की और उसने विभिन्न कला और विज्ञान क्षेत्रों में माहिर होने का प्रयास किया। एक दिन जब राजा किसी यात्रा पर गए थे, वह अपनी राजकुमारी को एक अनोखे खजाने की खोज के लिए प्रेरित करते हुए उसे एक रहस्यमय गुफा का पता बताया था। आंजलि, जो एक उत्साही और साहसी युवती थी, आंजलि ने राजा की बात मानी और राजमहल से बाहर निकलकर अपनी यात्रा शुरू की। उसका साथी एक विशेष योजना बनाने के लिए उसके साथ था, जो उसके संग कुछ नया अनुभव करने के लिए तैयार था। आंजलि ने अपनी यात्रा की शुरुआत की और वह जंगलों, पहाड़ियों और नदियों के माध्यम से गुजरती हुई उसने नए और अद्वितीय स्थानों को खोजते हुए आनंद लिया। वह अपने साथी के साथ बड़े से बड़े पर्वतों को चढ़ती, वन्यजनों के साथ बैठकें करती और नए दरबारों में भाग लेती। इस बीच उन्होंने एक गुफा पाली जो राजा द्वारा बताई गई गुफा से मेल खाती थी। गुफा में वह एक प्राचीन पुस्तक मिली, जिसमें एक रहस्यमय लेख था जो बताता था कि राजकुमारी को खजाने का पता लगाने के लिए उसे अपने आत्मा की अद्वितीय यात्रा पर निकलना होगा। आंजलि ने इस लेख को समझा और उसने तत्पश्चात अपने साथी के साथ एक नई यात्रा शुरू की, जो इस बार आत्मा के साथ जुड़ी थी। वह ने अपनी मानवता, ईमानदारी और सादगी की मूल भावना से युक्त रहते हुए नए स्तरों को छूने का प्रयास किया। इस यात्रा के दौरान आंजलि ने अनेक आत्मिक चुनौतियों का सामना किया और उन्हें अपने जीवन में सुधार करने का अवसर पाया। वह ने अपने भूतपूर्व क्रियाओं और विचारों का सामंजस्य बनाए रखा और नैतिकता के माध्यम से आत्मा की शांति प्राप्त की। ऐसी और कार्टून वीडियो को देखने के लिए सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।